नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak की स्पेशल रिपोर्ट। मैं हूं Rajat Devgan. एक बड़ी खबर आई है और खबर भी उस शेयर के ऊपर जो लगातार बाजार में सुर्खियों में है। और खबर ये कि कृष्णन वेंकट सुब्रमण्यन, जिनको आप KVS Manian के नाम से जानते हैं, उन्होंने Kotak Mahindra Bank से एग्जिट कर लिया है। जी हाँ, इस्तीफा दे, दे दिया है और बोर्ड ने इस्तीफा मंजूर भी कर लिया है। जॉइंट एमडी पद से KVS Manian साहब ने इस्तीफा दिया और तुरंत प्रभाव से वो लागू है। अब वो Kotak Mahindra Bank के साथ नहीं जुड़े हुए हैं और 29 साल का एक्सपीरियंस है Kotak Mahindra Bank के साथ, लगभग तीन दशक का एक्सपीरियंस। तो बताओ, इतना सीनियर व्यक्ति अगर किसी बैंक को अगर छोड़ कर जाए या फिर किसी भी कॉर्पोरेट एंटिटी को छोड़ के जाए तो असर तो पड़ेगा ही ग्रोथ पे। लेकिन Kotak Mahindra Bank बोल रहा है कि ग्रोथ इंटैक्ट रहेगी, उनको भरोसा है कि एग्जिस्टिंग जो टीम है वो बहुत ही अच्छा काम करेगी। अब फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर में किसी अन्य कंपनी को ज्वाइन कर सकते हैं KVS Manian. ऐसी अटकलें तेज हो गई हैं। अभी तक KVS Manian साहब ने कुछ बोला नहीं है, लेकिन बाजार में अटकलें तो होती हैं हमेशा, अटकलों के चलते ही मूव्स बनते हैं। तो कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूट है या फिर बैंक है जिसके दरवाजे खुल जाएंगे, जिसकी किस्मत पलट जाएगी? क्योंकि इतना ज़बरदस्त एक्सपीरियंस अगर किसी बैंक को मिल जाए तो फिर तो वारे न्यारे हो सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको बताएंगे, लेकिन पहले तो फोकस रखते हैं Kotak Mahindra Bank पर, क्योंकि परेशानियां बढ़ती चली जा रही हैं और जो टॉप मैनेजमेंट में बदलाव हो रहे हैं ना, इनकी वजह से तकलीफ ज़्यादा दिखाई देती है। पहले तो Uday Kotak ने जब इस्तीफा दिया था सितंबर 2023 में, बतौर एमडी और सीईओ के पद से वो एग्जिट करके गए थे। उन्होंने अपने कार्यकाल के चार महीने पहले इस्तीफा दे दिया था, लेकिन उसके बाद से लीडरशिप को लेकर और भविष्य को लेकर, ग्रोथ को लेकर Kotak Mahindra Bank के उसके ऊपर सवाल खड़े होने शुरू हो गए थे। तो कोटक का जो बोर्ड था उन्होंने उस समय ये प्रस्ताव दिया था कि KVS Manian साहब को या फिर शांति एकंबरम को बैंक का सीईओ और एमडी बना सीईओ या फिर एमडी बना दिया जाए। लेकिन हुआ क्या था, इससे बिल्कुल विपरीत स्थिति हो गई थी। एक जनवरी 2024 को आरबीआई ने अशोक वासवानी को Kotak Mahindra Bank का एमडी और सीईओ नियुक्त कर दिया। अशोक वासवानी पहले बार्कलेज बैंक यूके के सीईओ थे, उनको Kotak Mahindra Bank का एमडी और सीईओ नियुक्त कर दिया। अब 20 जनवरी को फिर उसके बाद क्या किया, 20 जनवरी 2024 को Kotak Bank ने ये किया कि KVS Manian को जॉइंट एमडी नियुक्त कर दिया, उनको होल टाइम डायरेक्टर से उनका डेजिग्नेशन बदलकर जॉइंट एमडी कर दिया गया था और शांति एकंबरम को डिप्टी एमडी बना दिया गया था। उस समय ये, ये कहा जा रहा है कि कहीं टॉप ऑफिशियल्स एग्जिट ना कर दें, कुछ बैंक में एकदम से अचानक से कोई टॉप ऑफिशियल एग्जिट कर दे तो फिर परेशानी बढ़ती है, तो इसके चलते डेजिग्नेशन में बदलाव किया गया था। लेकिन चलो उस बार मामला थोड़ा ठंडे बस्ते में चला गया था, लेकिन अटकलें बहुत तेज थी कि KVS Manian साहब फिर एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि भैया ये समझो ना कि प्रबल दावेदार थे वो एमडी और सीईओ बनने के, तब नहीं बन पाए थे। तो उसके बाद फिर जो उनके लीडरशिप में भी आपको बताऊं, अच्छा लीडरशिप भी डिस्कस करते हैं। जो लीडरशिप, दमदार लीडरशिप उनके कार्यकाल में किया क्या Kotak Mahindra Bank ने, ऐसी स्ट्रॉन्ग ग्रोथ दिखाई थी। एक एनबीएफसी से एक बैंक का सफर तय किया Kotak Mahindra Bank ने। अच्छा, मनियन साहब ने 1995 में Kotak Mahindra Bank को ज्वाइन किया था। 2006 में kotak group ने जो गोल्डमैन सैक्स के पास जो शेयर थे कोटक महिंद्रा के, उन, उन Kotak Mahindra Bank के, उनको वापस ले लिया था। और जब भी KVS Manian साहब का जिक्र आता है तो रिटेल डिवीजन का आता है, रिटेल बैंकिंग, इसको बहुत तगड़ा ग्रोथ कराया Kotak Mahindra Bank को।
KVS Manian साहब ने कंज्यूमर बैंकिंग डिवीजन के प्रेसिडेंट रहते Kotak Mahindra Bank ने 600 ब्रांचेस खोली थी और 1000 से ज़्यादा एटीएम्स खोले थे। अब तो ये नेटवर्क बहुत ज़्यादा फैल चुका है, लेकिन तब ये ग्रोथ बहुत तगड़ी मानी जा रही थी। बैंक का retail deposit, home loan, personal loan, cards, mobile division, online banking, MSME credit, इन सब में ग्रोथ देखने को मिली थी। तो एसेट और लायबिलिटी साइड पे बहुत तगड़ी ग्रोथ देखने को मिली, बैंक एकदम से फ्लरिश कर गया। इसलिए बहुत रिस्पेक्टेड नाम है KVS Manian का इंडस्ट्री में। और अब आप ये समझो कि वो एग्जिट कर चुके हैं तो किसी बैंक के पास एक बड़ी अपॉर्चुनिटी भी आ सकती है, आप ये भी समझिए। Kotak Mahindra Bank का उसके बाद अभी जो स्टेप है वो ये कि उन्होंने रिपोर्टिंग स्ट्रक्चर में बदलाव कर दिया। जैसे KVS Manian साहब ने एग्जिट किया तो रिपोर्टिंग स्ट्रक्चर बदल दिया गया है। अब होलसेल, कमर्शियल और प्राइवेट बैंकिंग कारोबार की रिपोर्टिंग अशोक वासवानी जी को ही होगी, जो कि एमडी और सीईओ हैं। और उसके बाद एसेट रिकंस्ट्रक्शन डिवीजन की जो रिपोर्टिंग है उसमें शांति एकम्बरम जी को होगी, जो कि डिप्टी एमडी हैं। अच्छा, शांति एकम्बरम जी जो है वो बैंक का इन्वेस्टमेंट बैंकिंग और इंस्टीट्यूशनल इक्विटी कारोबार भी देखेंगे। लेकिन मुश्किलें कहाँ कम हो रही है Kotak Mahindra Bank की। हाल फिलहाल की खबर तो बड़ी थी जिसका इम्पैक्ट झेल चुका है Kotak Mahindra Bank का शेयर कि आरबीआई ने रिस्ट्रिक्शंस लगा दी, नए ग्राहक नहीं जोड़ सकते ऑनलाइन बैंकिंग के माध्यम से और मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से आप नए ग्राहक नहीं जोड़ सकते, नए क्रेडिट कार्ड इशू नहीं कर सकते क्योंकि कंप्लायंस फॉलो नहीं किए। आईटी फ्रेमवर्क में खामियां पाई आरबीआई ने, उसके बाद इतना स्ट्रिक्ट स्टेप उठाना पड़ गया Kotak Mahindra Bank के खिलाफ और Kotak Mahindra Bank का शेयर तो एकदम से धड़ाम हुआ था इसके चलते। अब एक और मुसीबत आ गई कि KVS Manian साहब भी एग्जिट कर गए। हालांकि इसकी अटकलें बहुत समय थी, समय से थी, लेकिन अब मंगलवार को बोर्ड ने आखिरकार ये इस्तीफा जो है उसको मंजूरी दे दी और एकदम से तुरंत प्रभाव से KVS Manian साहब एग्जिट कर गए Kotak Mahindra Bank को। तो फिर टॉप लीडरशिप में और जो ये रिपोर्टिंग स्ट्रक्चर में बदलाव हो रहा है ना, इसका असर तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा ही। अब मुद्दे की बात ये कि किस बैंक के वारे न्यारे हो सकते हैं। अब उसमें दो बैंक्स का नाम आ रहा है, लेकिन एक तो ज़्यादा प्रबल दावेदार दिखाई दे रहा है, वो इसलिए क्योंकि Federal Bank Federal Bank में नए एमडी और सीईओ की जो नियुक्ति है वो सितंबर 2024 तक होनी है। वो क्यों? क्योंकि Shyam Srinivasan जो कि Federal Bank के एमडी और सीईओ हैं, उनका कार्यकाल सितंबर 2024 को खत्म हो रहा है। तो वो नए एमडी और सीईओ की तलाश कर रहे हैं और आरबीआई ने ये उनके पीरियड को एक्सटेंड करने की मंजूरी जो थी उसको उन जो उनके पीरियड को एक्सटेंड करने की जो याचिका थी वो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं की थी। आरबीआई नहीं चाहता कि ये टर्म को एक्सटेंड किया जाए, तो फिर अब किसी बाहर के व्यक्ति को लेके आना पड़ेगा और KVS Manian साहब का नाम बार बार आ रहा है, तो यही है अटकलें जो बाजार में इस समय बहुत ज़्यादा तेज है, तो Federal Bank फोकस में है। दूसरा, बंधन बैंक में नए एमडीओ की नियुक्ति जो है वो जुलाई 2024 तक होनी है, लेकिन जो ज़्यादा दावेदार है वो Federal Bank इस समय दिखाई दे रहा है। पर अभी तक किसी ने किसी तरीके की पुष्टि नहीं की, ना Federal Bank ने की, ना KVS Manian साहब ने की, तो बस ये अटकलें ही हैं।
आरबीआई की मंजूरी ज़रूरी होगी। अगर नए एमडी और सीईओ की नियुक्ति होती है किसी बैंक में तो आरबीआई की मंजूरी चाहिए होती है, वो मंजूरी ज़रूरी होगी। और देखते हैं कि आने वाले समय के लिए क्या खबरें निकल के आती हैं। लेकिन बाजार अटकलों पे ज़्यादा रिएक्ट करता है। अब आप ये देखिए कि अगर आप शेयर स्ट्रक्चर भी देखोगे, किस तरीके की परफॉर्मेंस थी शेयर की, तो Kotak Mahindra Bank और Federal Bank को ही कंपेयर कर लो और कुछ रिटर्न्स देखने की कोशिश करो, जिसमें एक हफ्ते में Kotak Mahindra Bank का शेयर जो वो सवा दस परसेंट टूटा है। इसमें तो ये जो पीछे आरबीआई का जो रिस्ट्रिक्शन लगाने का फैसला था उसके चलते भी एकदम से हाहाकार मचा हुआ था Kotak Mahindra Bank के स्टॉक पे। Federal Bank का शेयर एक हफ्ते के दौरान सवा पाँच परसेंट ऊपर है। तीन महीने में Kotak Mahindra Bank के रिटर्न्स आपको नेगेटिव दिखाई देंगे साढ़े दस परसेंट और Federal Bank इसी दौरान लगभग पौने बारह परसेंट चढ़ा है। एक साल में Federal Bank इक्कीस परसेंट चढ़ चुका है शेयर और Kotak Mahindra Bank पंद्रह परसेंट नीचे है। अब अगर आप पिछले दिन की क्लोजिंग देखोगे 30 अप्रैल 2024 की, तो वहां पर Kotak Mahindra Bank का शेयर एक परसेंट गिरकर एक हज़ार छह सौ तेईस पॉइंट नौ पाँच के लेवल पे बंद हुआ और Federal Bank का शेयर सवा एक परसेंट बढ़कर एक सौ बासठ पॉइंट छह के लेवल पे बंद हुआ। चार्ट्स देखने, देखने की कोशिश करोगे तो उसमें भी Kotak Mahindra Bank के अगर वीकली चार्ट्स देखोगे तो आप हालत देखो, नीचे 1600 ऊपर 2000, यही इसी रेंज में बहुत समय बिता रहा है। और उसके बाद जो रिसेंट फॉल आई है उसमें तो 200 हफ्तों की एवरेज के नीचे चला गया Kotak Mahindra Bank का शेयर। इतनी जबरदस्त बिकवाली, ये चार्ट्स पे साफ दिखाई देता है कि इस बार का डैमेज ज्यादा है। 200 हफ्तों की औसत को तोड़ दिया Kotak Mahindra Bank ने। और उसके बाद अगर आप Federal Bank का शेयर देखोगे तो वहां पर चढ़ाई आपको सीधी दिखाई देती है ऊपर की ओर, और उसमें सभी एवरेजेस को मेंटेन करता हुआ चलता चला जा रहा है। अब इंपॉर्टेंट ये भी है कि नतीजे आने वाले हैं। Federal Bank के जो नतीजे हैं क्वार्टर फोर के वो आएंगे 2 मई को, और Kotak Mahindra Bank के जो नतीजे आएंगे वो आएंगे 4 मई को। देखना होगा नतीजे कैसे पेश करते हैं दोनों बैंक। लेकिन अब नतीजे जो भी हों, अभी के हिसाब से तो ये टॉप मैनेजमेंट में बदलाव, KVS Manian साहब का एग्जिट और ऊपर से रिपोर्टिंग स्ट्रक्चर में बदलाव Kotak Mahindra Bank के लिए तो ये सही चीज़ें नहीं हैं। लेकिन देखते हैं आखिरकार जो अभी बाजार में अटकलें हैं कि KVS Manian साहब कौन से बैंक को ज्वाइन करेंगे और जहां पर Federal Bank का नाम बार बार आ रहा है, क्या मैनेजमेंट इसकी पुष्टि करती है कि नहीं Federal Bank की। लेकिन सिर्फ खबरों के दम पे आप कहीं बड़ा पैसा तो बना नहीं सकते स्टॉक मार्केट पे, तो क्लैरिफिकेशन आने दीजिए। और इस रिपोर्ट में हम नहीं कह रहे हैं कि कौन सा स्टॉक चढ़ेगा या फिर कौन सा स्टॉक गिरेगा, हम सिर्फ बता रहे हैं कि इस समय जो बड़ी खबर है वो ये कि Kotak Mahindra Bank में एक की मैनेजरियल पर्सन जो हैं KVS Manian, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया, उसका इम्पैक्ट देखने को पड़ सकता है। और किसी भी डिसीजन से पहले, फाइनेंशियल डिसीजन से पहले अपने वित्त सलाहकार की राय ज़रूर लें। अगर ये इन्फॉर्मेशन और वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको प्लीज़ और प्लीज़ लाइक कीजिए और बिजनेस जगत के तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़ रहे हैं biz tak के साथ। नमस्कार।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।